हमने लोन का सीख लिया था कि लोन का क्या ट्रीटमेंट है और लोन लाइबिलिटी हो तो कैसे करें, एसेट्स हो तो कैसे करें, और लोन का पेमेंट हम क्यों नहीं दिखाते रियलाइजेशन में, ये भी देख लिया था। अब अगला एडजस्टमेंट एक एक करके हम सारा एडजस्टमेंट करेंगे डिसोल्यूशन के अंदर। सारा एडजस्टमेंट जब कंप्लीट हो जाएगा फिर हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे आएंगे। तो सबसे पहले हमने एक यहाँ पे मैंने एडजस्टमेंट लिखा है full assets and liability realise. यहाँ पे जब सारा का सारा एसेट्स और लाइबिलिटी रियलाइज होगा तो उससे रिलेटेड किस तरीके से आपका एडजस्टमेंट हो सकता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो उससे रिलेटेड या तो एसेट्स के ऊपर एडजस्टमेंट होगा या लाइबिलिटी पे, या लाइबिलिटी पे, लाइबिलिटी पे। अगर मैं एसेट्स की बात करूं तो एसेट्स के अंदर क्या एडजस्टमेंट होगा? हेलो, तो एसेट्स के ऊपर रियलाइज का मतलब क्या है यहाँ पे? बेचना, पेमेंट करना, कुछ भी हो सकता है हमारा। वैसे रियलाइज का मतलब तो बेचना है। तो मैं एसेट्स के ऊपर बात करूं तो एसेट्स को जब बेचा जाएगा तो एग्जामिनर तीन तरीके से क्वेश्चन बोल सकता है। और मैं एसेट्स का आधा टुकड़े की बात नहीं कर रहा, मैं पूरे एसेट्स की बात कर रहा हूं मैं। तो जब एसेट्स को बेचा जाएगा तो तीन तरीके से, एक ऐसा हो सकता है कि आपको वैल्यू दे दे वो, जब एसेट्स बेचेगा तो कितने का बेचा गया उसका वैल्यू दे दे। या एक ऐसा हो सकता है कि एसेट्स जो बेचा गया वो कितने एप्रिशिएट होके बिका या कितना डेप्रिशिएट होके बिका, उसका एक पर्टिकुलर परसेंटेज दे दे आपको, एक पर्टिकुलर परसेंटेज दे दे। थर्ड हो सकता है हमारा कि एसेट्स का एट कितने परसेंटेज पे बिका, सीधा परसेंटेज की बात करेगा। तो आपके एसेट्स जो है वो तीन तरीके से बेचे जा सकते हैं। पहले का एग्जाम्पल देखो, मैं इसको पॉइंट नंबर 1 केस नंबर 1 दे देता हूं। एग्जाम्पल हो सकता है, मान लो मेरे पास बिल्डिंग है, मान लिया मेरे पास बिल्डिंग जो है वो है 1 लाख का। इसका केस नंबर 1 मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये इसे मैं कंसीडर कर रहा हूं केस नंबर 1। बोला क्या मैंने कि मेरा बिल्डिंग जो है जो मेरा बिल्डिंग है वो रियलाइज हुआ एट 80,000, एट 80,000, यानी यहां पे जो मेरा 1 लाख रुपए का बिल्डिंग था, कहां पे था ये, हमारे बैलेंस शीट में, उसको रियलाइज कितने का कर दिया, 80,000 का। यानी सीधा ही आपको एक वैल्यू दे दिया कि आपका एसेट्स इतने का बिक गया है, और कितने का बेच दिया मैंने, 80,000 का। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर कैसे करेंगे, आंसर हमारा रियलाइजेशन में जाएगा, और रियलाइजेशन के बाय साइड में हम पहले टू साइड में सन्ड्री एसेट्स लिखेंगे, सन्ड्री एसेट्स में बिल्डिंग लिखेंगे, कितने का लिखेंगे, 1 लाख का। ये मैं रियलाइजेशन अकाउंट बना रहा हूं। और फिर बाय साइड में लिखेंगे हम, बैंक से हुआ तो बैंक, अदरवाइज कैश से हुआ तो कैश। और यहां पे कितने अमाउंट लिखे हम, 80,000। यानी 1 लाख रुपए का बिल्डिंग हमारे पुराने बैलेंस शीट में था जो कि हमने लिख दिया और उसको रियलाइज कर दिया कितने का, 80,000 का। एक तो ऐसे पूछा जा सकता है जो हमने कई क्वेश्चंस देखे भी। दूसरा पॉइंट पूछा जा सकता है, इसी का हम केस नंबर 1 का ही बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट मैंने बोला बिल्डिंग सोल्ड या building realise at 80,000 and commission paid to broker, और ब्रोकर को मैंने कमीशन पेड कर दिया 1000। यहां पे ऐसे आ गया क्वेश्चन। यहां यानी इस वाले पॉइंट पे भी हमें क्या दे रहा है, वैल्यू दे रहा है। जब वैल्यू दे रहा है तो क्वेश्चन में क्या कहता है, बिल्डिंग बिक गया 80,000 का, लेकिन जिसने मेरा बिल्डिंग बिकवाया ब्रोकर है, उस ब्रोकर ने 1000 रुपए का कमीशन भी मांगा है। तो यहाँ पे दो माइंड में क्वेश्चन होता है, सर ये 1000 रुपए की अलग एंट्री और 80,000 की अलग एंट्री, या फिर नेट करके करें। तो यहां का आंसर जो करोगे वो किस तरीके से किया जाएगा, आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, दोनों कर दो, दोनों ठीक माना जाएगा। या तो हम क्या कर सकते हैं, बाय साइड में सबसे पहले तो टू सन्ड्री एसेट्स होगा हमारा रियलाइजेशन में, और सन्ड्री एसेट्स में 1 लाख। अब बाय साइड में हम बैंक से बिल्डिंग को बेचेंगे, बिल्डिंग को, और यहां पे हम एक काम कर सकते हैं, एक 80,000 रुपए दिखा दें, और जो 1000 रुपए का पेमेंट हुआ है वो टू साइड दिखा दें, टू बैंक करके, और यहां पे हम 1000 रुपए का पेमेंट दिखा सकते हैं एक्सपेंस के नाम से। एक तो ये प्रोसीजर है। दूसरा इससे बेस्ट प्रोसीजर क्या है, हम नेट दिखा दें, यानी यहीं पे मैं 79,000 रुपीज दिखा दूं।
ठीक है, 79,000। हम किसकी डिस्कशन कर रहे हैं? एसेट्स की। एसेट्स में केस नंबर 1, जब आपको वैल्यू गिवन होगा एडजस्टमेंट में। देखो बिल्डिंग था इतने का, यहाँ वैल्यू बता दिया इतने का था, और दूसरे वाले पॉइंट में भी आपको वैल्यू, तो इस पे दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अभी फुल एसेट्स की बात कर रहा हूं, यहां पे मैं इसकी बात नहीं कर रहा कि पार्टली हो जाए, यहां पे उसकी बात नहीं कर रहा कोई पार्टनर ले जाए, तो वो सब क्वेश्चन अभी माइंड से थोड़ा ही रेज करो, सारा एडजस्टमेंट करेंगे एक एक करके, पहले हम समझते जाएंगे, ठीक है। अब केस नंबर मैं 2 की बात करूं, एप्रीशिएशन या डेप्रीशिएशन, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो केस नंबर 2 में हो सकता है एप्रीशिएशन या डेप्रीशिएशन। जैसे केस नंबर 2 का एग्जांपल मैंने लिया, मेरे पास स्टॉक पहले से बैलेंस शीट में गिवन है फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपए का, अब मैंने एसेट्स का नाम बदल दिया, और केस नंबर 2 के अंदर मैंने पहले से एग्जांपल ले लेता हूं, एग्जांपल जो है मेरा वो है, और केस नंबर 2 मैंने बोला स्टॉक एप्रीशिएट, स्टॉक की जगह पे बेटर है मशीनरी लिख लेते हैं, मशीनरी। मैंने बोला मशीनरी एप्रीशिएट बाय 10%। अब यहां पे आंसर क्या होगा? जो रियलाइजेशन में मशीनरी बिका वो 10% ऊपर वैल्यू पे बिका है, तो इसका आंसर होगा 1 लाख, और ये 1,10,000 किधर शो होगा? बाई साइड में। तो इसके लिए मुझे एक फॉर्मेट बनाने की जरूरत है, या समझ में आता जाएगा? आता जाएगा, ठीक है। इसी का अगर मैं केस नंबर 2 का ये ए पार्ट मान लेते हैं, अगर मैं इसका बी पार्ट बोलूं, बी पार्ट में मैं लिख सकता हूं मशीनरी डेप्रीशिएट बाय 20%। अब इसका आंसर क्या होगा? आंसर बताओ। अब इसका 80,000 से हम एंट्री करेंगे। इसी का सी पार्ट कर लेते हैं, मशीनरी डेप्रीशिएट टू 90%। अब मशीनरी डेप्रीशिएट हो गया 90% तक, यानी मशीनरी को सोल्ड जो किया है वो डेप्रीशिएट कर दिया 90% तक, यानी इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर 90,000। हालांकि अप्रिशिएट डेप्रीशिएट पे क्वेश्चन होता नहीं, डायरेक्ट रियलाइजेबल, लेकिन अगर दे दे तो इस तरीके से करेंगे, ठीक है। ले जाओ, ये ले जाओ।
यानी मैंने यहां पे देखा पर्टिकुलर आपको क्या दे रखा था, एक परसेंटेज दे रखा था। अब केस नंबर 3 एट परसेंटेज, ये क्या है एट परसेंटेज और इसको मैं क्या केस बनाना चाहता हूं यहां पे। एग्जाम्पल में मैंने लिखा stock rupees 1 lakh. Case number 3, इसमें मैंने बोला मेरा स्टॉक रियलाइज एट 80%, एट 80%, जो हमारा स्टॉक है वो 80% पे रियलाइज हो गया, यानी अब ना तो माइनस करना है और ना ही प्लस करना है। इसका आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर आएगा 80,000। एंट्री करेंगे हम 80,000 रुपए से, ठीक है। अगर वही बोलता है स्टॉक रियलाइज एज 10%, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एग्जामिनर चाहता है कि कंफ्यूज हो, मैं बोल देता, इसका बी पार्ट लिख लेते हैं, स्टॉक रियलाइज एट 10%। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, 10% इतना तो नहीं हो सकता कभी, क्यों नहीं हो सकता भाई, क्वेश्चन में पॉसिबल है और हो सकता है इजीली, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूंगा, आंसर क्या होगा बताओ, आंसर 10,000 रहेगा। यानी आपका परसेंटेज घट जाए, बहुत कम हो जाए, तो इसका मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन हमारा गलत होगा, क्वेश्चन हमारा ठीक ही माना जाएगा। क्वेश्चन कभी गलत होता नहीं नॉर्मली जल्दी से। तो पहला हमारा एसेट्स को कैसे कैसे रियलाइज करेंगे, इसके ऊपर हमने कॉन्सेप्ट देख लिया। अब हम बात करते हैं लाइबिलिटी को। तो लाइबिलिटी को जब हम रियलाइज करेंगे तो लाइबिलिटी को रियलाइज करने का हमारा दो तरीका है। एक तो वैल्यू मैं बता दूं, इसको रियलाइज करने के दो तरीके हैं। इसको मैं इस साइड कर देता हूं, आप इसको नीचे लाइन बना के करना। या तो हो सकता है वैल्यू दे दे, या हो सकता है आपका डिस्काउंट, या हो सकता है लेस, या हो सकता है मोर। इस तरीके के वर्ड का वो इस्तेमाल करेंगे। हमने मोर पेमेंट कर दिया, अगर 10,000 का लाइबिलिटी है, मैं बोलूं 1,000 मोर पेमेंट कर दिया, तो इसका मतलब 11,000 रुपए का पेमेंट गया है। अगर मैं बोलूं 1,000 लेस पेमेंट कर दिया तो पेमेंट कितने का, 9,000 का। अगर मैं बोलूं 10% डिस्काउंट पे, तब भी आंसर 9,000। तो इसके लिए मैं केस नंबर कर देता हूं, ये हमारा केस नंबर रहेगा 4। एग्जाम्पल देखें लाइबिलिटी का, इसके लिए कौन सा केस है मेरा, केस नंबर 4 लेके चलूंगा। एग्जाम्पल मैंने बोला मेरा क्रेडिटर रुपीज 10,000 है, 10,000 का है। वैल्यू देता हूं मैं, यानी केस नंबर 4 में वैल्यू कैसे देगा, क्रेडिटर are paid in full, या फिर बोल सकता है क्रेडिटर are paid 10,000। मैं बोल दूं इन फुल, इन फुल का भी मतलब जितना था उतना पेमेंट हुआ, या अमाउंट दे दूं 10,000, बात एक ही है। इस केस में आंसर क्या होगा? इसमें आंसर होगा 10,000। हम कहां दिखाएंगे रियलाइजेशन में? टू साइड में। फॉर्मेट के हिसाब से कहां दिखाएंगे? टू साइड में। ठीक है, ये था हमारा केस नंबर 4। अब मैं इसको नाम दे देता हूं केस नंबर 5। ठीक है, इसमें वैल्यू आपको दे देता है। केस नंबर 5 इधर करते हैं। स्पेस को थोड़ा सा मैं मैनेज कर रहा हूं, आप फॉर्मेट में अच्छे से साफ साफ नीट एंड क्लीन नोट करना, ये काम आएगा आगे तक। मैंने एग्जाम्पल लिखा, एग्जाम्पल है मेरा क्रेडिटर रुपीज 10,000 है मेरे पास। इसके बाद केस नंबर 5 में ए पार्ट मैंने लिखा creditor paid at 10% discount. Answer क्या होगा बताओ? आंसर होगा इसमें, और 9,000 की हम एंट्री दिखाएंगे। समझ में आ रहा है आंसर में क्या बोल रहा हूं? यानी 9,000 का हम दिखाएंगे इसमें एंट्री किस साइड में? रियलाइजेशन के टू साइड में। ठीक है, इसके बाद इसका बी केस कैसे पूछा जा सकता है? क्रेडिटर पेड लेस 500, मैं 500 ले लेता हूं। क्रेडिटर को पेड किया गया लेस 500, इसका मतलब आंसर। सी पार्ट कैसे पूछा जा सकता है? क्रेडिटर पेड मोर 1000, 1000 ज्यादा, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 11,000 रुपए। ठीक है, क्लियर है। तो हमने एडजस्टमेंट लास्ट क्लास में फर्स्ट देखा था। एडजस्टमेंट फर्स्ट किस पे था हमारा? लोन पे। एडजस्टमेंट नंबर 2 एसेट्स और लायबिलिटी जब पूरा पूरा हो जाए, यहाँ पे 50%, 30%, 20% क्वेश्चन में देखे होंगे, उसकी बात नहीं कर रहा, हम एक एक करके करेंगे। तो एक बार फटाफट से पहले एडजस्टमेंट नंबर 2 नोट करिए, फिर हम एडजस्टमेंट नंबर 3 करते हैं। ठीक से नोट करना, प्रॉपर फॉर्मेट बना के। एडजस्टमेंट नंबर 3 ये डेटर से रिलेटेड है। डेटर से रिलेटेड किस किस तरीके से एडजस्टमेंट हो सकता है, एग्जांपल देखते हैं। इससे रिलेटेड एडजस्टमेंट हो सकता है हमारा फॉर एग्जाम्पल एक आपको बैलेंस शीट दिया और बैलेंस शीट के अंदर इस साइड में डेटर है और डेटर दिया आपको 10,000 का, और यहीं पे मैंने less provision for doubtful debts किया, सपोज 1000 रुपीज। एडजस्टमेंट में मैंने दिया कि केस नंबर 1 हो सकता है आपका डेटर रियलाइज एट 7,000। इसका मतलब डेटर हमारा जो है उससे पैसे रिकवर हो गए 7,000। तो 7,000 जो रियलाइज हुआ वो अब हमारा डेटर वैसे तो बैलेंस शीट में 9,000 दिखाएगा, लेकिन इस 9,000 का कोई रोल नहीं रहेगा। हम क्या करेंगे, 10,000 था और 10 का सामान कितने का बिक गया, 7,000। यहां पे आंसर क्या रहेगा मेरा, सिंपल 7,000। केस नंबर 2 हो सकता है डेटर रियलाइज एट 10% डिस्काउंट। यहां थोड़ा कंफ्यूजन है, अब 10% डिस्काउंट 9,000 पे 10% निकालें या 10,000 पे निकालें, तो ऐसे सिचुएशन में हम निकालेंगे 10,000 पे। आंसर जो होगा हमारा वो होगा 9,000। कैसे आए 9,000? 10,000 का डेटर था, अब मैं 10 की जगह 20 कर देता हूं, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी थोड़ा सा, ये पहले भी माइनस है। आंसर आएगा अब 8,000। 8,000 कैसे आएगा? 10,000 का डेटर था उसमें से माइनस किया 20%, 20% कितना होता है 10,000 का, 2,000। और ये जो 20% निकाला मैंने वो निकाला 10,000 इंटू में 20 बाय 100। 9,000 पे नहीं निकाला मैंने, ये मैंने किस पे निकाला, 10,000 पे। तो एक तो यहां पे थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है मे बी, तो वो पॉइंट मैंने यहां पे लिया। केस नंबर 3 हो सकता है हमें सिर्फ दे दे bad debts rupees 400, bad debts 400 दे दिया, यानी डेटर ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बता दिया कि भाई जितने का भी डेटर था उसमें से 400 नहीं मिलेगा। यहां फिर थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि सर ये जो 400 रुपए का बैड डेट्स हुआ है तो मुझे मिलेगा 8600 या 9600, 96, यानी इस प्रोविजन का कोई रोल नहीं है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट एडमिशन और रिटायरमेंट को लेके चलते हैं माइंड में। वहां पे प्रोविजन होता था, फिर माइनस करते थे, फिर देखते थे एक्चुअल हमारा हुआ क्या है, वो यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। यहाँ का आंसर जो होगा केस नंबर 3 का आंसर में होगा हमारा 9600। कैसे आया? 10,000 में से सिंपल बैड डेट्स जितना हो गया माइनस कर दो। तो क्या इस 1000 प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स का कोई रोल नहीं है? बिल्कुल, यहां पे कोई रोल नहीं है। हम अगर इसकी बात करें तो इसे रियलाइजेशन में कैसे शो करेंगे? रियलाइजेशन में सिंपल वे में शो कर देंगे। यहां पे टू सन्ड्री एसेट्स लिखेंगे और सन्ड्री एसेट्स में डेटर आएगा और डेटर 10,000 और बाय साइड में आएगा प्रोविजन, और बस इसको यहीं पे छोड़ देंगे और इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। और ये रियलाइजेशन अकाउंट का एग्जांपल ले रहा हूं। पहले वाले केस के अकॉर्डिंग बाय साइड में बैंक में लिखेंगे और बैंक में कितने अमाउंट लिखना है? 7,000। दूसरे वाले केस के अकॉर्डिंग बैंक में कितना अमाउंट लिखना है? तीसरे वाले केस के अंदर बैंक में 9600 रुपीज, तो 96 लिखेंगे। एक और केस यहां कवर करता हूं मैं, केस नंबर 4। इसने कहा बैड डेट्स रिकवर रुपीज 600, 600 रुपए का बैड डेट्स रिकवर हुआ। अब यहां पे आंसर क्या होगा? यहां पे दो आंसर है। एक तो मेरा डेटर जो 10,000 रुपए का था वो तो नॉर्मल रियलाइज होगा ही होगा, क्योंकि 10,000 के बारे में मैंने या तो फिर मेरा यहां पे मैंने बोला कि bad debts recover 10,000 and debtor realise rupees 9,000, या इसको 7,000 कर देते हैं। अब यहां पे क्या हुआ, अब 7,000 रुपए का तो जो डेटर था उससे पैसे मिल गया, यानी इस डेटर से 7,000 मिले और 600 रुपए मुझे पिछला बाकी मिला है, इस बार का नहीं है, पिछला बाकी। तो आप यहां पे सीधा 7600 नहीं दिखा सकते, आपके आंसर दो टुकड़ों में जाएगा इसका। एक आंसर जाएगा आपका 7,000 रुपए और एक आंसर जाएगा, ये वाला जो आंसर जाएगा वो जाएगा डेटर के नाम से बैंक के अंडर, और ये वाला बैड डेट्स रिकवर के नाम से बैंक के अंदर। तो अगर इसका मैं सॉल्यूशन पूछूं तो बताओ कैसे करोगे? तो मैं बोलूंगा बैंक के अंडर मैं लिखूंगा डेटर और डेटर को लिखूंगा 7,000 और मैं बैड डेट्स रिकवर लिखूंगा, bad debts recover short form use कर रहा हूं 600। इस तरीके से किया जाएगा, इसको दोनों को प्लस नहीं करना, अलग अलग करेंगे। तो ये कुछ एडजस्टमेंट नंबर 3 मैंने बताया, और ये एडजस्टमेंट नंबर 3 किस पे था? सारा का सारा डेटर से रिलेटेड हमारा सारा एडजस्टमेंट है, जो कि बैड डेट्स भी कवर हो गया, बैड डेट्स रिकवर भी कवर्ड हो गया और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। पूरे अमाउंट की बात कर रहा हूं अभी, सेटलमेंट हाफ पेमेंट हाफ की नहीं चल रही बात, हाफ वाली करेंगे तो सारे हाफ वाले एक साथ कर लेंगे हम। अभी पूरा पूरा अमाउंट का हम डिस्कस कर रहे हैं। अब इसे एक बार नोट करिए आप, एडजस्टमेंट नंबर 3। अगर डेटर are good लिखा हो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता उसमें। हाँ, नेक्स्ट एडजस्टमेंट नंबर 4।
Partly asset and liabilities realise. अभी पूरे पूरे की हमने बात कर ली कि पूरे एसेट्स और पूरे लायबिलिटी किस तरीके से रियलाइज होगा, तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा। अब बात करेंगे, कई बार आपको एग्जामिनर क्या करेगा, सारे एसेट्स को नहीं बेचेगा, एसेट्स को ए एडजस्टमेंट में बोलेगा आधा एसेट्स बेच दिया, और उसका डी एडजस्टमेंट में बोलेगा ये मैंने आधा एसेट्स बेचा है, तो पार्टली के तरीके से बोलेगा वो। पहले मैं एसेट्स की बात कर लूं। एसेट्स में कुछ भी हो सकता है, स्टॉक भी हो सकता है, डेटर भी हो सकता है, और लाइबिलिटी में आपका क्रेडिटर हो सकता है, बिल्स पेबल हो सकता है, लोन हो सकता है, लेकिन मेन लाइबिलिटी लिखना है यहाँ, ठीक है। इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसमें हो सकता है, एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेता हूं कि मेरे पास डेटर, अब मैं सिर्फ रियलाइज, पार्टनर टेकन की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, सिर्फ रियलाइज की मैं बात कर रहा हूं। पार्टनर्स टेकन वाली बात मैं अगले वाले कॉन्सेप्ट में करूंगा, यहां पार्टनर कोई भी ऐसे टेकन नहीं कर रहा। Debtor rupees 10,000, case number 1, मैंने बोला 20% debtor realise at 10% loss and balance sold या balance realise at book value, book value, balance realise at book value. चलिए, <coughs> तो यहां पे था 20% डेटर रियलाइज 10% लॉस पे, तो अब कैलकुलेशन करना पड़ेगा ऐसे सिचुएशन में, डायरेक्ट आंसर मैं नहीं लिखूंगा यहां। डेटर मेरा है, डेटर कितने का है, डेटर मेरा 10,000 का है, ध्यान से देखना आप, नोटिंग बाद में। 10,000 में से दो टुकड़े में बांट दिया। पहले 20% की बात कर रहा है तो 20% 2,000, बाकी बच गए। अब ये इस 2,000 वाले को बोलता है मैंने 10% के नुकसान पे बेचा, तो लेस 10% 200, यानी ये बिका मेरा और ये वाला पार्ट मेरा बिका बुक वैल्यू, यानी पूरे 8,000 का। बुक वैल्यू का मतलब जितना बचा उतने का ही बिक गया। मैं इसको भी बोल सकता कि 10% डिस्काउंट पे है, तो क्या करता मैं 10% यहां पे माइनस कर देता, और ये भी बोल सकता था 10% प्रॉफिट पे, तो 10% 800 रुपए ऐड कर देता। फाइनली मेरा आंसर जो निकल के आएगा, आंसर में डेटर कितना जाएगा, 1800 और 8000, यानी 98,800। देखो क्वेश्चन में घुमाया गया है, लेकिन हम रियलाइजेशन के अंदर बाय साइड में जो बैंक के अंडर डालेंगे वो कितना डालेंगे, टोटल करके डाल देंगे, अलग अलग मत डालना कि इस टुकड़े का ये पार्ट ये, टोटल कर दो। टोटल करके कितना लिख देंगे 9800। कैसे, 8000 और 1800 रुपए। केस नंबर 2, आपसे बोला जा सकता है डेटर अमाउंट 3000 सोल्ड या realise at 2900 and balance realise at 20% profit, बाकी का बचा हुआ 20% प्रॉफिट पे हमने रियलाइज कर दिया। ठीक है, चलिए हो। अब यहां पे क्या है, मेरा डेटर कितने का है, 10,000। अब 10,000 को कितने पार्ट में बांट दें, दो पार्ट में। कहता है 3,000 रुपए का डेटर 2900 में बिका है, तो 3,000 रुपए का डेटर कितने का बिक गया, और बाकी जो बच गया, बाकी बचा 7,000। आप ऐसे नहीं कर सकते कि 2900 का बिक गया तो बाकी बच गया 7,100, वो गलत हो जाएगा। काफी बच्चे करते हैं कि भाई 2900 का रियलाइज हो गया, 10 में से 2900 कर देंगे 2900 और बाकी कर देंगे 7100, वो क्या हो जाएगा, गलत। तो 3000 का कंसेप्ट हो गया, 7000 को 20% यानी 20% प्रॉफिट, प्रॉफिट का मतलब प्लस 8400। यहां पे आंसर क्या लिखें, यहां पे इन दोनों को ऐड कर देंगे तो आ गया 11 या 10, नहीं 10, 11,300।
8 और 2 10 और 9 और 4 13, ठीक है, 11,300। तो ये मैंने आपको बताया एसेट्स को जब पार्टली बेचा जाएगा तो पार्टली कैसे बेचेगा, मान लो इतना सा पार्ट बोल देगा एडजस्टमेंट नंबर ए और बाकी बोल देगा एडजस्टमेंट नंबर डी में बैलेंस डेटर रियलाइज, बोल सकता है, ठीक है। सेम ऐसे ये वाला भी हो सकता है, आधा पार्ट किसी और एडजस्टमेंट नंबर में मिल रहा है और आधा पार्ट किसी और एडजस्टमेंट, मैंने दोनों एक साथ करके यहां पे दिखा दिया। सेम कॉन्सेप्ट होगा हमारा लाइबिलिटी पे। तो पहले एक बार डेटर का नोट करो, पहले डेटर का नोट करिए फिर मैं लाइबिलिटी का लूंगा। पहले आप डेटर का नोट करिए। क्वेश्चन नंबर आपका जो केस था हमारा 4 का 4 3, दो केसेस तो कर लिए। अब देखते हैं केस नंबर हमारा 3, यहीं से स्टार्ट कर रहा हूं मैं। और केस नंबर 3 मैं कर रहा हूं रिलेटेड टू लाइबिलिटी। एसेट्स का तो कर लिया अभी दोनों, लाइबिलिटी के अंदर। और जब मैं यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करता हूं तो कई बार क्या होता है कि जैसे कि मैं इसमें एक्स्ट्रा चीजें नहीं डालता, नोट करने का कोई टाइम नहीं है, तो वो आप नोट कर सकते हो पॉज करके, या फिर पूरा देखने के बाद फिर एक साथ नोट करो उसे, तो वो बेटर रहता है। केस नंबर 3, केस नंबर 3 में मैंने क्रेडिटर, यानी मैंने बोला क्रेडिटर के लिए मान लेते हैं एग्जाम्पल, क्रेडिटर 10,000, मैंने बोला 60% creditor, 60% creditor paid full and balance 10% discount, balance 10% discount. तो 60% क्रेडिटर पेड कर दिया और बैलेंस किया मैंने 10% डिस्काउंट पे। चलिए इसका क्या करें, क्रेडिटर मेरा 10,000 है और इस 10,000 रुपीस के दो पार्ट बांट देते हैं, 60% यानी और बाकी 10% डिस्काउंट, तो बाकी 4 बच गया। 4,000 पे माइनस 10% कर देते हैं तो ये बच गया 30। तो अल्टीमेटली इसका आंसर जो निकल के आएगा, अगर मेरे से जनरल एंट्री पूछो तो जनरल एंट्री होगा रियलाइजेशन टू बैंक। अब मैं जनरल एंट्री भी साथ के साथ कर देता हूं, 9600 बीइंग आप लिख सकते हो कि हमारा लाइबिलिटी को पेड हुआ है क्रेडिटर को। केस नंबर 4, केस नंबर 4 में हो सकता है कि हाफ क्रेडिटर Half creditor paid, half creditor paid less 2000, मतलब जो हाफ क्रेडिटर था उसको 2000 कम दिए, एंड बैलेंस पेड रुपीज 6000, और बैलेंस को मैंने पेड कर दिया 60,000, 6000 रुपए। ठीक है, अब मेरा एग्जाम्पल तो यही रहेगा, 10,000, 10,000 रुपए का क्रेडिटर है, दो पार्ट्स में बांट दें, पहले हाफ और बैलेंस हाफ बचा, इस 5,000 को बोलता है 2,000 लेस पेड करेंगे, मींस यहां पे पेमेंट जाएगा 3,000, और इस 5,000 को बोलता है 5 नहीं देंगे 6,000। अगर मैं बोलता बैलेंस पेड 6,000 मोर, तो 5,000 तो था ही, प्लस 6,000 और हो जाता। अल्टीमेटली इसका आंसर क्या निकल के आया बताओ, 9,000। जर्नल एंट्री क्या करें इसकी, जर्नल एंट्री करेंगे रियलाइजेशन टू बैंक, और ये आ गया 9,000, 9,000। ठीक है, चलिए आपका एडजस्टमेंट नंबर 4 कंप्लीट हो गया। इसके बाद देखेंगे हम एडजस्टमेंट नंबर 5। देखिए एडजस्टमेंट नंबर 5, एसेट्स और लाइबिलिटी सेटल होगा। अब इसके अंदर भी हम पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, समझते हैं किस तरीके से। मान लो मेरा एक क्रेडिटर है, एक क्रेडिटर, ये मेरा क्रेडिटर है, और एक डेटर, और ये क्रेडिटर है। ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि ये दोनों आपस में जानते हो एक दूसरे को, एक दूसरे को जानते हो आपस में। अब क्रेडिटर मान लो 6,000 का है और डेटर मान लेते हैं कि 5,000 का है, और क्रेडिटर डेटर अगर 5,000 का है तो फर्म के बैलेंस शीट के अंदर ये होंगे दोनों। फर्म के बैलेंस शीट में डेटर होगा, डेटर 5,000, और फर्म के बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में क्रेडिटर 6,000 रुपए होगा हमारा। ये बैलेंस शीट है। अब क्रेडिटर डेटर आपस में सेटलमेंट हो रहे हैं। क्रेडिटर क्या बोलता है कि फर्म आप मुझे एक भी रुपए भी मत दो, आपके जो यहां पे डेटर है उसको मैं जानता हूं, मैं उससे पेमेंट ले लूंगा।
किसने कहा ये बात? क्रेडिटर ने। यानी जो ये था ये दोनों जानते थे, तो फर्म को बोला आप मुझे पैसे मत दो, आपका एक डेटर है उससे मैं पेमेंट ले लूंगा। तो फर्म बोलेगा यार मेरा डेटर तो 5,000 का ही है, आप उसे 6,000 कैसे ले सकते हो? तो इसने बोला कि भाई 5,000 6,000 छोड़ो, अब हिसाब किताब बराबर, आपका बिजनेस तो बंद ही हो रहा है, हटाओ, अब आप मुझे कुछ भी मत देना, जो वो डेटर आपको पेमेंट देता उसके बदले कौन ले लेगा, मैं ले लूंगा। तो इसको बोलते हैं सेटल होना, ठीक है। तो ऐसे केस के अंदर जब हमारा सेटल होता है तो उसकी एंट्री करते ही नहीं है, क्योंकि ना तो बिजनेस में पैसा आता है और ना ही बिजनेस से पैसे जाएगा। तो इसका कैसे ट्रांजेक्शन पूछा जा सकता है? प्रॉफिट और लॉस को कभी रियलाइजेशन में रिकॉर्ड नहीं करते हम। तो इसका एग्जाम्पल देखो कैसे हो सकता है। एग्जाम्पल मैंने बोला one creditor ₹6,000 taken over debtor, या वन क्रेडिटर, या स्टेटमेंट थोड़ा चेंज कर देता हूं, debtor amount use for payment creditor in full settlement. Full settlement का मतलब होता है अब इनके बीच में कोई भी नहीं रहेगा लेना देना। तो अब आप समझो बैलेंस शीट At 20% profit. Profit पे 20% पे क्या हो गया हमारा, बिक गया। इसके अंदर देखते हैं क्या होगा। इसके अंदर हुआ क्या, हमारा 6000 का जो स्टॉक था और 5000 रुपए का मेरा क्रेडिटर है, दो पार्ट कर देते हैं स्टॉक का। 80% कितना हो गया और ये क्रेडिटर आपस में सेटल, नो एंट्री, बचा कितना, इस 1200 को मैंने प्रॉफिट पे बेच दिया तो ये आ गया 1400। आंसर मेरा क्या आएगा, 1400। अब इसकी general entry bank to realisation और ये आएगा 1400। बीइंग वगैरह आप लिख सकते हो, मैं ये मान रहा हूं। बीइंग क्या होगा, स्टॉक रियलाइज, पूरे डिटेल में नहीं लिखना, सिर्फ लिखोगे स्टॉक रियलाइज एट 441440, ठीक है। तो ये था हमारा जब एसेट्स पूरा का पूरा खत्म हो रहा है एक ही एडजस्टमेंट में एक ही पार्टी से। अब हम करेंगे एसेट्स का पार्टली वाला, फटाफट नोट करिए। देखो नेक्स्ट एडजस्टमेंट नंबर 5 कर लिया हमने, Adjustment number 6, adjustment number 6, partly assets and partly liability settled. Partly assets and partly liability settled. इसके अंदर क्या होगा, आधा एसेट्स या कुछ भी एसेट्स का पार्ट और कुछ भी लाइबिलिटी का पार्ट सेटल हो जाएगा और बाकी को हम नॉर्मल रियलाइज करेंगे। बाकी एसेट्स भी रियलाइज होगा और बाकी लाइबिलिटी भी रियलाइज होगा। लेकिन इस पार्टली वाले में जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर मैं बात करूं अनरिकॉर्डेड एसेट्स का, तो अनरिकॉर्डेड एसेट्स कहां होता है बैलेंस शीट में? नहीं गिवन होता। अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी की बात करता हूं, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी होता है बैलेंस शीट में? नहीं होता। तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। मान लो हमें एक डेटर मिल गया, एक हमें डेटर मिला और एक क्रेडिटर। वो डेटर है जिसको मैंने बैलेंस शीट में नहीं लिखा था और ये वो क्रेडिटर है जिसको बैलेंस शीट में नहीं लिखा था। तो मैं बोल सकता हूं ये डेटर अनरिकॉर्डेड एसेट्स हैं या अनरिकॉर्डेड डेटर बोल देता हूं। एसेट्स तो है अनरिकॉर्डेड डेटर, और इसको बोल सकता हूं अनरिकॉर्डेड creditor, unrecorded creditor. Suppose करो ये था 10,000 और ये है हमारा 12,000। स्टेटमेंट क्या लिखा मैंने, हाफ ऑफ अनरिकॉर्डेड एसेट्स या लाइबिलिटी क्रेडिटर लिख देते हैं, taken over half of debtor, unrecorded debtor या एसेट्स बोल दूं, and balance debtor realise 10% discount. Balance debtor realise हो गया 10% डिस्काउंट पे। अब ये जो एसेट्स और लाइबिलिटी है पहले बैलेंस शीट में नहीं था, सीधा आपको कहां मिलेगा, एडजस्टमेंट में। एडजस्टमेंट में सारे पॉइंट्स बोल देगा वो। तो इस सिचुएशन में मेरे पास क्रेडिटर है, इस सिचुएशन में मेरे पास डेटर है। अगर क्रेडिटर की बात करूं तो क्रेडिटर कितने का है मेरा 12,000, और डेटर की बात करूं तो 10,000। इसका भी हाफ कर देते हैं, इसका हाफ हो गया 6,000 और 6,000। क्रेडिटर 12,000 है ना और डेटर 10,000 है, और ये 5,000 हाफ और इसका हाफ 5,000। मैं हाफ इसलिए ले रहा हूं तो कैलकुलेशन इजी हो जाए। 20%, 30%, 40%, 1/4 ये भी हो सकता है क्वेश्चन में। तो इसका हाफ हाफ तो आपस में सेटल हो गया, इसकी कोई एंट्री नहीं। अब कहता है बैलेंस जो एसेट्स था डेटर वो 10% डिस्काउंट पे, तो माइनस कर दे 10%, 500 कितने का गया। लेकिन अभी भी देखा जाए तो बैलेंस क्रेडिटर के बारे में क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला, तो आपको पता है कि लाइबिलिटी के बारे में अगर कुछ नहीं बोला जाए तो हम सेम वैल्यू पे रियलाइज कर देते हैं। तो यहां पे भी हम क्या करेंगे, सेम वैल्यू पे रियलाइज कर देंगे, तो ये हमारा रियलाइज हो जाएगा 6,000। अब इसकी जनरल एंट्री दो बनेगी, एक पैसे रिसीव भी हुआ है और एक पैसा पेड भी हुआ है। तो जनरल एंट्री अगर मैं पहले की बोलूं तो एक होगा बैंक टू रियलाइजेशन और एक होगा रियलाइजेशन टू बैंक। बीइंग में तो आप उसकी डिटेल लिखोगे। Realisation to bank to realisation में पैसा आएगा 45 और इसमें आएगा आपका, अगर मान लो मैं बोलता balance liability paid 10% discount और एसेट्स के बारे में साइलेंट होता, तो ऐसे सिचुएशन में जब एसेट्स के बारे में कुछ नहीं बोला जाता तो एसेट्स को हम क्या करते हैं, जीरो वैल्यू पे रियलाइज कर देते हैं। तो अगर हमारा अनरिकॉर्डेड एसेट्स है और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है तो अनरिकॉर्डेड एसेट्स अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी आपस में सेटल होगा, या recorded assets recorded liability settle होगा, तो कैलकुलेशन यही रहेगा हमारा। अगर लाइबिलिटी के बारे में बोलते रियलाइज हुआ है, एसेट्स के बारे में नहीं बोलता तो उस एसेट्स को रियलाइज नहीं करना, सिंपल तरीके से। तो ये था हमारा एडजस्टमेंट नंबर 6। अभी पार्टनर टेकन ओवर करेगा या नहीं करेगा उसकी अभी बात बाद में करेंगे। अभी 6 नोट करो, फिर अगला एडजस्टमेंट को देखते हैं। नेक्स्ट एडजस्टमेंट देखो, paid to creditor before due date. इसमें क्या होगा, इससे रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस भी आपके बुक में। इसमें क्या करना है, एग्जाम्पल देखना। मान लो <coughs> बिजनेस के अंदर एक क्रेडिटर है, कोई भी लाइबिलिटी हो सकता है, बट मैं क्रेडिटर का एग्जाम्पल लेता हूं। और क्रेडिटर होता कौन है, पहले सबसे पहले तो ये देखते हैं। ये लाइबिलिटी होता है और इससे जो बिजनेस ने क्या करा होगा, उधार माल खरीदा होगा। ये बिजनेस ने, यानी जो पार्टनरशिप फर्म था उसने उधार माल खरीदा होगा। सपोज करो इसने उधार माल इसको दिया है और जो गुड्स दिया इसने सोल्ड किया, वो सोल्ड किया सपोज करते हैं 1,20,000 का। अब जब ये उधार माल बेचेगा बिजनेस को, तो बिजनेस से या जो पार्टनर उसका खरीदने आएगा उस पार्टनर से एक ही क्वेश्चन रेज करेगा कि भाई आपको सामान तो मैं दे रहा हूं, मैं जानता भी हूं आपको, आप पेमेंट कब तक करोगे इस वाले जो भी बिल है। पार्टनर ने बोला कि मैं आपको पेमेंट कर दूंगा 2-3 महीने, 2 महीने के बाद का अपना डेट मांगा इसने। 2 या 3 महीने बाद इसने क्या कहा, मैं पेमेंट कर दूंगा। जब इसने 3 महीने के बाद पेमेंट करा तो सबसे पहले इसने डेट नोट किया, किस दिन बेचा इसने, मैं बता देता हूं। इसने बेचा 1/12/2018 में, 1/12/2018 में गुड्स को सोल्ड कर दिया। और इसने किस दिन खरीदा, सेम डेट पे 1/12/2018। इसने जब इससे पूछा कि भाई पेमेंट कब करोगे, तो इसने बोला बिजनेस ने कि मैं आपको ठीक 2 महीने बाद पेमेंट कर दूंगा या 3 महीने बाद पेमेंट कर दूंगा। सपोज करो मैं आपको पेमेंट कर दूंगा 3 महीने बाद, तो 3 महीने बाद कब आता है इसका, एक तो 12 हो गया, जनवरी हो गया और फरवरी भी पूरा, 1 मार्च।
3 मंथ कब आएगा? 1 मार्च। यानी 1 मार्च को इस क्रेडिटर को क्या हो जाएगा, अगर इसको 1 मार्च तक पैसा नहीं देता ये बिजनेस, तो फिर फोन करेगा कि भाई आपने मेरा पेमेंट नहीं दिया क्योंकि आपने बोला था, बोल सकता है। लेकिन हुआ क्या, बिजनेस के अंदर ड्यू टू किसी भी रीजन की वजह से बिजनेस डिसॉल्व हो गया। डिसॉल्व कब हुआ? जैसे ही आया 31/12/2018, फर्म हो गया डिसॉल्व, फर्म डिसॉल्व हो गया। जैसे ही फर्म डिसॉल्व हुआ तो अब सारे एसेट सारे लाइबिलिटी का पेमेंट इसी दिन करना पड़ेगा। लेकिन मैंने क्रेडिटर को प्रॉमिस किया था मैं पेमेंट दूंगा 1 मार्च 2019 में, लेकिन फर्म क्या हो गया, डिसॉल्व हो गया। कब डिसॉल्व हुआ फर्म? टाइम से पहले। तो अब जो पार्टनर है या फर्म है अपने पास पैसे होल्ड करके नहीं रखेगा कि मैंने बोला था भाई 1 मार्च को दूंगा तो 1 मार्च को ही दूंगा, ऐसा तो होगा नहीं। अब फर्म बोलेगा, क्रेडिटर के पास जाएगा, बोलेगा ये लो अपने पैसे। क्रेडिटर को जब ये पेमेंट करेगा, किस दिन पेमेंट करने जाएगा? इस दिन। जब इस दिन पेमेंट करने जाएगा क्रेडिटर को, तो क्रेडिटर बोलेगा अरे मुझे तो आप पेमेंट देने वाले थे 1/3/2019 को, बट आपने पेमेंट क्या करा, मुझे टाइम से पहले दे रहे हो। तो जब आप मुझे पेमेंट टाइम से पहले दे रहे हो तो क्रेडिटर खुश होके, और क्रेडिटर बोलेगा कि आप मुझे समय से पहले दे रहे हो तो मैं आपको डिस्काउंट दे देता हूं, तो डिस्काउंट दे देगा। मान लो इसने बोला कि चलो मैं आपको डिस्काउंट दे देता हूं 10%, आप टाइम से पहले मुझे पेमेंट दे रहे हो, बहुत अच्छी बात है। बहुत कम लोग होते हैं जो टाइम से पहले पेमेंट देते हैं, और आपने मुझे टाइम से पहले पेमेंट दे दिया और मैं आपको क्या दे देता हूं, डिस्काउंट। तो क्वेश्चन में यहां पे बोला इसने 10% डिस्काउंट दूंगा, 10% पर एनम। तो 10% पर एनम का मतलब ज्यादातर स्टूडेंट क्या अंदाजा लगाते हैं, 10% डिस्काउंट है तो 12,000 का डिस्काउंट है। तो जो 12,000 सोच रहे हैं बिल्कुल गलत है। यहां पे डिस्काउंट मिलेगा कितने महीने का? जनवरी और फरवरी, 2 महीने का डिस्काउंट कितने महीने का मिलेगा?
लेकिन पेमेंट तो 31/12 को कर रहा है।
31/12 को कर रहा तभी तो जनवरी फरवरी ले रहा हूं मैं, ठीक है। तो इसका डिस्काउंट का अमाउंट अगर मैं निकालूं यहां पे, तो डिस्काउंट का अमाउंट क्या होगा? डिस्काउंट का अमाउंट होगा 1,20,000 मल्टीप्लाई 10 बाय इंटू 2 बाय 12, 12 से 12 कैंसिल, तो ये आ गया 2,000। यानी जो मैं पेड करूंगा क्रेडिटर को, वो पेड करूंगा 1,18,000, 10,000 आ रहा है, 20,000 आएगा फिर ना, ये दो भी तो है,
12 आता है।
नहीं 1,20,000 है, सही तो है, 2,000 का डिस्काउंट हो गया, ठीक है ना, 2,000 का क्या हुआ, डिस्काउंट हो गया, 1,08,000 है। यहां तक समझ में आया? अब ये आपको एग्जाम में कैसे देखने को मिल सकता है, क्वेश्चन में कैसे आपने करे होंगे उसके अंदर भी आया होगा। क्वेश्चन हो सकता है क्रेडिटर बिल्स पेबल, कोई भी लाइबिलिटी हो सकता है, creditor are paid on average basis या creditor will be paid on average basis, average after 2 month, after 2 month, but paid immediately, immediately उसने क्या करा, इमीडिएटली पेड कर दिया एट 10% डिस्काउंट, फटाफट से पेमेंट कर दिया 10% के डिस्काउंट पे। अब कैलकुलेशन तो यही रहेगा। इसका मतलब, कहने का मतलब है इस एडजस्टमेंट में मैंने लिखा है paid to creditor before the due date. Before the due date का मतलब समय से पहले जब कभी भी हम क्रेडिटर का पेमेंट करेंगे तो वो डिस्काउंट देगा, तो डिस्काउंट देगा तो ध्यान रखना है कि कितने महीने पहले पेमेंट हो रहा है, तो उतने मंथ का डिस्काउंट होगा। ठीक है,
ये नहीं कितने मैंने यूज करा है।
ये सब हमें नहीं लेना। यूज करके हम क्या करेंगे, हम तो ये देखेंगे कि भाई आपको इंटरेस्ट तो देना ही था, जितने महीने पहले करा है आपने पेमेंट वो, तो यहां पे भी सेम रहेगा, क्रेडिटर आएगा
ये ऐसे हो सकते स्टॉक बच गए वापस दे दे।
1,20,000 और लेस देंगे डिस्काउंट, और डिस्काउंट आएगा 2,000। 2,000 कैसे आएगा, 1,20,000 पे, ऊपर वाला एग्जाम्पल 1,20,000 यही मैं लेके चल रहा हूं। 1,20,000 इंटू में 10/100, क्योंकि डिस्काउंट कितना था 10%, और यहां भी मैंने लिख दिया वैसे 10% इंटू 2/12, तो ये आ गया। पेमेंट कितना होगा, journal entry realisation to bank account, और अमाउंट आ जाएगा 1,18,000। क्लियर। बिल्स पेबल होता तो वहां पे भी ये करते, लेकिन अगर मैं यहां पे लिखता, यहां पे देखो मैंने 10% लिखा है और यहां पर एनम लगाना जरूरी है। अगर मैं सिर्फ 10% लिख देता, पर एनम नहीं लगाता, तो ऐसे सिचुएशन में डिस्काउंट 12,000 रुपए होता। ठीक है, क्योंकि वहां पे पर एनम का कोई कॉन्सेप्ट फ्लैट 10% लग जाता। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, अगर मैं यहां पे लिखता कि भाई क्रेडिटर आपको, आपने मुझे टाइम से पहले पेमेंट दे दिया, क्रेडिटर बोलता मैं आपको 10% का डिस्काउंट दे रहा हूं, तो फिर कितना माइनस करते हैं 12,000, क्योंकि पर एनम बोला तो उसने बोला कि 10% पूरे साल का है, आप तो 2 महीने पहले ही दे रहे हो ना, एक साल पहले देते तब मैं देता आपको पूरे 10%, तो उस हिसाब में आपका मंथ के हिसाब से कैलकुलेट हो जाएगा। चलिए नोट करिए अब।